जिनकी आवाज है बुलन जिनकी सिंगिंग डायक दिल को छूती है जिनकी उम्दा आवाज को सुनकर हर कोई ये जानना चाहता है कि आकर इतना बहतरीन गाने वाला क्यूट कपल कौन है और ये रातो रात कैसे वाइरल हुआ तो ये वाइरल कपल है दा कंपोजर, सिंगर, मुजिक डारेक्टर, परमपरा ठाकूर एंड साजे टंडन अगर आपको ये लग रहा है कि ये नॉर्मल कपल है तो आपको गलत लग रहा है तो इन्होंने बेख्याली, मेरे सोनिया, पलपल दिल के पास मुकाबला जैसे कई पॉपलर हिट सौंग वॉल्लिवूट को दिये हैं और अभी हाल में बहुत तेजी से पॉपलर हो रहे है छोड़ देंगे सौंग भी इन्हों निकाया है तो चलिए आज की इस वीडियो में हम इस वाइरल कपल की लाइफ स्टोरी की तुरू वो सारे अंसुने राज जानेंगे जो आप नहीं जानते होंगे और इस वाइरल कपल में हस्बेन का नाम है साचे डंडन और वाइप का नाम है परंपरा ठाकुर हम इनकी प्यारी सी लावी स्टोरी भी जानेंगे जो होने वाला है बहुत ज़्यादा इंट्रस्टिंग तो चलिए देन ना करते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं अठाइस वरवरी 1902 को यूपी के नौईडा के मुझिकल ठाकुर फैमिली में प्यारी सी बच्ची का जन मुआ जिसका नाम परंपरा रखा गया परंपरा की फैमिली में इनके मम्मी पापा सिंगिंग कर देते जिसकी वज़े से परंपरा तीन साल की उम्रे में ही परंपरा ने अपनी स्कूलिंग नौईडा के एक स्कूल से किया था और अपनी कॉलेज की पढ़ाई लेडी श्री राम कॉलेज से की थी और इन्होंने अपनी पढ़ाई खतम करने के बाद 2015 में दा वोईस इंडिया में ओडिशन दिया इनका ये पहला ओडिशन था तब य और ये इस शो की सेकेंड रणर अप रही है तो चलिए साचेत और परंपरा की लव स्टोरी जानने से पहले हम साचे टंडन के बारे में भी कुछ जान लेते हैं 17 अगस्त 1989 को यूपी के नवावो के शहल लखनो के पंजाबी फैमिली में एक लड़के का जन हुआ जिसका नाम साचेत तंडन रखा गया इनकी फैमिली में किसी को भी मुजिक का इंटरस्ट नहीं था लेकिन इनको बचबन से ही गाना गाने का बहुत जादा शौक था इन्होंने अपने स्कूलिंग सेंट फीडल्स कॉलेज से किया है और अपने स्कूलिंग के टाइम से ही इन्होंने गाना सीखना स्टार्ट कर दिया था और जब ये कॉलेज में थे तो ये बैंड इन्होंने जॉइन कर लिया था जिसमें ये गाना गाया करते थे इन्होंने पढ़ाई अपनी लखनों इन्वस्टी से किया है साचेत ने अपनी लाइफ में बहुत ज्यादा ओडिशन दिया है लेकिन जब यह दब वोईस इंडिया में और इन्हों ने सुचा कि यह मेरा लास्ट ओडिशन होगा लेकिन कभी-कभी कहते हैं ना कि हमारी आखरी कोशिश ह हमें हमाई सफलता की बुलंदियों तक पहुचा देती हैं और कुछ ऐसा ही हुआ इन्होंने जब ऑडिशन दिया तो दब वोईस इंडिया में इनका सिलेक्शन हो गया जब इन्होंने शो में पहली पर प्रफॉर्म किया तो सारे जज़स इन से बहुत ज़्यादा इंप्र कहते हैं ना कि कड़ी मैनत कभी भी खराब नहीं जाती है और साचेत को यह सब देखकर ऐसा ही लग रहा था और इन्होंने में सशमया की टीम को चुना और यह टॉप फोर में पहुंचे तो चलिए साचेत और परंपरा की प्यारी सी लव स्टोरी जान लेते हैं दब वोईस जिसकी वज़े से उन्होंने परंपरा को कहा चल हट लेकिन परंपरा यह सुनकर बहुत ज्यादा रोने लगी लेकिन साचेत ने उन्हें मनाया और बोला कि प्लीस मत रो मेरा वो मतलब नहीं था लेकिन इनकी तब ऐसे ही बात हुई थी उसके बास से इस शो में इनकी कभी बात नहीं हो थी लेकिन रुको रुको ट्विस्ट अभी बाकी है यह शोग खताम हो गया और मीका ने 5-6 महीने बाद एक पार्टी थो की इस पार्टी में साचेत भी आयते और परंपरा भी आयती इस पार्टी में दोनों की मुलाकात हुई और कुछ बात हुई इसके बाद यह लोग होम टाउन चले गए लेकिन फिरते मिलने का मन बनाया है फिर इन लोग कुछ दिनों बाद मुंबाई है मुंबाई में यह लोग कवर संग और जयायम संग गाई रहते कि विथिन वन इयर श्री नरायन सर की तुरू इन्हें टोइलेक्ट में गाना गाने का मौका म लेकिन 2019 इनके लिए बहुत ज्यादा लगती रहा क्योंकि उसमें इन्होंने बेख्याली सौंग आया जो बहुत ज्यादा सुपर डूपर हिट हुआ जिसके लिए इन्हें नेशनल और इंटरनेशनल काफी ज्यादा अबॉर्ड मिले और इन्होंने अभी हाल में ही छोड़ देंगे सॉंग आया जो बहुत ज्यादा सुपर डूपर हिट हुआ और वाइरल हुआ यह बोलिवुट के पहले मेल फिमल मूजिक डारेक्ट और और कमपोजर है साथ में काम करते करते इन लोगों को कब प्यार हो गया पता नहीं चला और इस पांच साल के सफ़र के बाद इन्हों ने 27 नॉमबर 2020 को साधी करने का मन बनाया और शाधी कर ली और अब यह अपने शॉप वीडियो और रिल्स के थ्रू काफी ज्यादा पॉपलर हो रहे हैं लोग इनकी सिंग्य पर 6,000,000 फॉलोवर से और यूटूब पर इनका खुद का एक चैनल है जिस पर 7,000,000 सब्सक्राइबर है तो चलिए मैं आशा करते हूं कि आपके सारे सवालों के जवाब आपको मिल गए होंगे अगर मिल गए हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर अगर ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो कर दिजेगा एक लाइक और इसी आमेजिंग वीडियो चैनल कर दिएगा सब्सक्राइब हमारी वीडियो सबसे पहले आपके पास उसके लिए बैल आइकोन प्रोल पर क्लिक कर दिजेगा बाबाई मिलते हैं नेक्स्वीडि कर दो में!